इंडिया के E-sports प्लेयर के लिए खास और एक नई शुरुवात है आईए जानते हैं इसके फॉर्माट के बारे में Battlegrounds Mobile India ओपन चैलंज के शुरुवात होगी इन गिम क्वालिफायर से जहां रेजिस्टर टीम्स को 15 क्लासिक माचेस खेलने होंगे खेले गए 15 मैचेस में से 10 बेस्ट मैचेस को पिक किया जाएगा, याद रहे क्लासिक मैचेस के रैंगल, मिरमार या सैन होक, तीनों मैप्स में से किसी मैप पर खेला जा सकता है इन गेम कौलिफायर्स के बाद 512 टीम्स जाएंगी राउंड वन में इन 512 टीम्स को 32 ग्रुप्स में डिवाइट किया जाएगा, हर एक ग्रुप को 5 मैचेस खेल ले होंगे और हर एक ग्रुप से टॉप 8 टीम्स प्रोसीट करेंगी अगले राउंड में, जो की होगा राउंड टू राउंड टू में आए हुए 256 टीम्स को 16 ग्रुप्स में डिवाइट किया जाएगा, हर एक ग्रुप को 5 मैचेस खेल ले होंगे राउंड टू के हर एक ग्रुप से टॉप 4 टीम्स जाएंगे अगले पढ़ाओ पर, जो की होगा बैटल गोंज मुबाइल इंडिया ओपन चैलेंज राउंड ट्री राउंड थ्री में 64 टीम्स को 4 ग्रुप्स में डिवाइट किया जाएगा, जहां हर एक ग्रुप को 6 मैचेस खेलने का मौका मिलेगा और हर एक ग्रुप से टॉप 8 टीम्स जाएंगे अगले पढ़ाओं में राउंड फॉर से शुरू होगा असली खेल, जहां कौलिफाई करके आई हुई टीम्स भिड़ेंगी 32 इंवाइट टीम्स के साथ मौका होगा कौलिफाई टीम के पास इंवाइट टीम को पचाड़ कर खुद को आगे रखने का राउंड फॉर में 64 टीम्स को फॉर ग्रुप्स में डिवाइट किया जाएगा और हर एक ग्रुप को 6 मैचेस खेल ले होंगे हर ग्रुप से टॉप सिक्स टीम बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया प्रो सीरीज के लिए आगे बनेगी यहां से शुरुवात होगी बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया प्रो सीरीज की जहां सभी टीम के पास बराबर मौका है अपना हुनर दिखाने का थुद को चैंपियन बनाने का बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया ओपन चैलेंज से आई हुई 24 टीम राउंड रॉबिल फॉर्मेट में भीड़ेंगी एक दूसरे से जहां मात्र 16 टीम बढ़ेंगी आगे बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया प्रो सीरीज ग्रांड फाइनल में 16 टीम 24 माचेज और कोई एक चांपियन बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया प्रो सीरीज का बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया ओपन चैलेंज के लिए रेजिस्टर करना बहुत आसान है आईए जानते हैं रेजिस्टर कैसे कर सकते हैं रेजिस्टर करने के लिए इस्पोस.battlegroundsmobileindia.com वेबसाइट पर जाएए विंडो ओपन होने के बाद रेजिस्टर नाव पर क्लिक करें नेक्स्ट विंडो पर अपना इमेल आईडी डालें और फिर OTP का इस्तमाल करते वे खुद को सेक्सेस्पुली वेरिफाई करें अब बारी है अपने डीटेल्स भरने की जैसे की नेम, डेट ओब बर्थ, बीजी माई आईडी, गौवर्मेंट आईडी प्रूफ और खुद की प्रोफाईल पिक्शर सारी इंफोर्मिशन फिल करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करें अगली स्क्रीन पर आए टम्स अन कंडिशन और सारे चेक बॉक्सेस को टिक करें ये तो बात रही खुद को रेजिस्टर करने की अब जानते हैं आप खुद की टीम कैसे बना सकते हैं या फिर बनी हुई टीम को कैसे जॉइन कर सकते हैं रेज्स्रेशन के बाद यो टीम पर क्लिक करें यहां आपको तीन ऊप्शन्स दिये जाएंगे पहला «Create a Team», दूसरा «Join a Team और तीसरा «Find a Team» «Create a Team में टीम का नाम लिखें और फिर «Create New Team पर क्लिक करें» उसके बाद अपने टीम को कंपलीट करने के लिए कंपल सरी तीन अन्य प्लेयर को इन्वाइट करें ध्यान रखें आप 6 प्लेयर्स की टीम भी बना सकते हैं और साथ ही साथ टीम ओनर को भी आड़ कर सकते हैं प्लेयर इन्वाइट करने के दो तरीके हैं पहला, कोट के थुरू प्लियर्स, जॉइन टीम आप्शन का इस्तमाल कर टीम से जुड़ सकते हैं और दूसरा, प्लियर्स का इमेल एड्रेस आड़ कर सकते हैं और हम उन्हें आपकी टीम जॉइन करने का इंविटेशन सेंड करेंगे आप टीम को डिलीट और लीव भी कर सकते हैं ध्यान रहे, टीम लीव करने से पहले आपको टीम प्लियर्स में से किसी एक को क्याप्टन बनाना होगा ये तो बात रही टीम बनाने की आप बात कर सकते हैं कैसे आप पहले से बनी हुई टीम को जॉइन कर सकते हैं उसके लिए दो आप्शन्स हैं पहला, Join a Team और दूसरा, Find a Team Join a Team में आपको Team Code को पेस करना होगा और वहां से पहले से बनी हुई Team को जोईन कर सकते हैं Find a Team में आप Team का नाम या फिर Captain Name से Team सर्च कर सकते हैं और सर्च करने के बाद, रिक्वेस्ट कर सकते हैं उस पहले से बनी हुई Team को जोईन करने की इस तरीके से आप तयार हो जाएंगे Battlegrounds Mobile India Open Challenge खेलने के लिए For more information and details, you can contact us at contactus at the rate eSportsBattlegroundsMobileIndia.com कयार रहे सुझ को बनाने के लिए, तयार रहे चैंपियन बनने के लिए क्योंकि यह है अब तक का इंडिया का सबसे बड़ा eSports Festival Hashtag Challenge Everything